नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खब्रों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर मैट्रिक और इंटर परिक्षार्तियों के लिए बिहार बोर्ड ने जारी किया ये नरदेश बिहार के इन जिलों के बच्चे का सवरेगा भविश्य बिहार में जमीन ताखिल खारिज को लेकर विभाग ने बनाया नया नियम बिहार में लाइसेंस रिन्यूवल में बढ़े की सकती इन दो बदलावों के साथ कफ्तान हार्दिक पांडिया उतर सकते हैं दूसरे T20 मैच में इसके साथ ही बरते हैं साम तक की बड़ी खबरों के ओर विस्तार से मैट्रिक और इंटर परिक्षार्तियों के लिए बिहार बोर्ड ने जारी किया ये नरदेश बिहार विद्याले परिक्षा समीति के ओर से इंटर और मैट्रिक की बार्षिक परिक्षा देने वाले परिक्षार्तियों के लिए नरदेश यारी किया गया है कि वह परिक्षा केंद्र पर चपल पहन कर जाए वैसे विद्यार्थी जो परिक्षा केंद्र पर जूता मूजा पहन कर आते हैं उन्हें परिक्षा कक्ष में जानी के अनुमती नहीं दी जाएगी इसके साथ ही परिक्षार्थियों को परिक्षा शुरू होने से 10 मिनट पहले तक प्रवेश दिया जाएगा यानि की प्रतम पाली के परिक्षार्थियों को 9-20 तक प्रवेश दिया जाएगा तो वही दूसरी पाली के परिक्षार्थियों को एक 35 तक प्रवेश दिया जाएग इसके साथ ही परिच्छार्थियों को यह सरा दी गई है कि वे परिच्छा शुरू होने से आधा गंटा पहले परिच्छा केंदर पर पहुंच जाएं। मोटे अनाज को भी लोग बड़े पैमाने पर अपना रहे हैं। मोटल केरियर केंदर खुलने वाले हैं जिनसे वहां के युवां को रोजगार की जानकारी मिल सकेगी और साथ ही उन्हें पत्र पत्रिका और प्रतियों की पुस्तक भी उपलब्द हो सकेंगे। इसके लावा छातर यहां से आराम से किसी भी तरह का आवेदन ओनलाइन फ्री में करपाएंगे। बता दे कि सकेंद्र का निर्मान करने का लक्ष इसे वरस्ते संबर तक रखा गया है और इसके लिए श्रम विसंसादम विभाग की और से पैसे भी उपलब्द करा दिये गए हैं। साथी विभाग के दोरा संबन्ध जिलो को दिशा नर्देश भेज दिया गया है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि जिन आठ जिलो में स्कृंद्र का निर्मान किया जारा है उनमें गया दर्भंगा, डाल्मिया नगर, पुर्निया, सुपॉल, नालंदा, बकसर और जल अधिकारी किसे भी सूरत में दाखिल खारिज के आवेदन पर दुबारा विचार नहीं कर सकेंगे, अगर उन्होंने एक बार दाखिल खारिज के किसी आवेदन को और स्विक्रित कर दिया है, तो वह दुबारा उसे स्विक्रित नहीं कर पाएंगे, बता दे कि उनके द वाले लोग एक बार फिर से आधुनिक तारा मंदल का आनंद मई से उठा सकेंगे बता दे कि मुखे मंत्रे नीतीस कुमार के दोरा दिये गए निर्देश के बाद तारा मंदल को 36 करोर रुपए की लागत से अत्याधुनिक मसीनों और सुवधाओं से लैस किया जा रहा है और सारों की दुनिया को करीब से देख सकेंगे और साथ ही सौर मंदल पर बनी वर्ल्ड क्लास फिल्म का भी मजा ले सकेंगे बिहार में फरजी मदर्शों पर एक्शन सुरू बीते दिन पटना हाई कोट के चीफ जस्टिस संजाय करोल वा जस्टिस पार्त सार्थी की खंडपी चिला सिक्षप दाधिकारी और उनके टीम को दी गई थी जिनके दौरा जांच फूरी कर ली गई है वहीं अब इस जांच को माननिये नयाले में सौपा जाएगा और उसके बाद आगे की काड़वाई की जाएगा इस बात की जानकारी सीता मरी डियम मनेश कुमार मेना के द जांच करवाई के जिसके रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है कि इन में से 50 फीजदी ड्राइवर ऐसे हैं जिन्हें चस्मे की जरूरत है लेकिन वह बेना निया में जांच कराए और बेना चश्मा लगाए गारी चला रहे हैं इसी को देखते में पडिवहन विभाग में स करते समय सभी व्यवशाई गारी चलाने वाले ड्राइवरों के मेडिकल प्रमान पत्र की सकती से जांच की जाए और बिना नेतर जांस सर्टिफिकर के किसी भी ड्राइवर का लाइसेंस रिनूवल नहीं किया जाए इस माने खोला बच्चों के स्कूल फी के लिए चाय स्ट के लिए काफी जानी जाती है उन्होंने यह स्टॉल तब खोला था जब उनके घर की हालत बेहत खड़ाब थी और उन्हें अपने बच्चों के स्कूल की फी भरणी थी पम्मी सर्मा ने अपने पती और परिवार के किसी सदसे को बिना बताए चाय का स्टॉल खोला था हाला कि उनके पास पुंची कम थी जिस वजह से उन्हें चाय का स्टॉल ही खोलना पड़ा उन्होंने अपने जुकान का नाम नारी सकती चाय वाली इसलिए रखा ताके इसे समाज में महिलाओं को तोड़ने और जुकाने वालों को एक चालेंज मिल सके पटना के करीब पहुंची पुरवी चंपारन की जन संख्या चातिगना के तहत परिवारों की गिंती की समाप्ति के बाद सहरी आबादी के साथ साथ ग्रामीं शेतरों की भी आबादी भर रही है बता दे कि अब पूर्वी चंपारान जिले की आबादी पताना के करीब पहुँच गए है। बिहार के होनहार बिटिया 72 घंटे के लिए बनेगी रूप हत्ता पंचायत के प्रधान। बुधवार तक काजल पंचायत से जुड़ी गतिवीदियो और विकास कारियों से रूबरू होंगी और साथ ही पंचायत में ग्राम सभा भी आयोजित होगी और उस दिन विकास योजना का प्रस्ताव भी सर्वसम्मती से पारित किया जाएगा हाला की काजल की कैबिनेट का भ पहले दिन पार्शव गायक अभीजीत भटाचारी की प्रस्तूती हुई जिनके गानों ने दर्शकों को खूब जुमाया लेकिन इस आयोजन में मजा तब आया जब अभीजीत भटाचारी के साथ उपमुके मंत्री तेश्री यादव ने भी मंच साजा करते वे धरकन फिल मंच से अभीजीत भटाचारे ने पुर्व मुक्य मंत्री लालु पुषाद यादव एवं राबरी देवी से हुई मुलाकात का जिक्र भी किया बिहार के लिए विशेश राजी की मांग पर भरके सुसील मोदी एक तरह जहां मुक्य मंत्री नितीश कुमार के द्वारा बि मंत्री थे तब बिहार को विशेश राजी का दर्जा क्यों नहीं मिल सका जलालु प्रशाद बिहार में राश्रुपती शासन लगवानी के लिए आधी रात के बाद राश्रुपती को जगा कर उनका हस्ताक्षर करवाने का सूपर पावर रखते हैं वह तेश्व यादव क इंटर मिनिस्ट्रियल ग्रूप और रगुराम राजन कमीटी के द्वारा भी बिहार को विशेश राजी का दर्जा देनी की मांग सुईकार नहीं की गई है प्यार की मुख्यमंतरे नितीज कुमार के खिलाव विधायत सुधाकर सिंग लगातार बयान बाजी करते ही नजर आते हैं लेकिन अब उनके सुधाकर सिंग ने अब कहा है कि अगर नितीज कुमार मेरी मांग को पूड़ा करते हैं तो यह करे सब्द भी प्यार भड़े सब्दों में बदल सकते हैं मेरे पास सब्दों के वार भी है और सब्दों के प्यार भी है अगर नितीज कुमार को सब्दों का प्यार चाहिए तो उन्हें अच्छा काम करना होगा इन दो बदलावों के साथ कप्तान हार्दिक पांडिया उतर सकते हैं दूसरे T20 मैच में आज भरत और न्यूजलाइन के 23 मैचों की T20 सिरीज का दूसरा मुकाबला लखनौ के इकाना क्रिकेट स्टेडिया में खेला जाना है मालूम हो के सिरीज में कीवी टीम T20 सिरीज के पहले मैच में जीत हांसल करते वे एक सुने से आगे चल रही है वहीं अब यह कयास लगाए जा रहे हैं कि कप्तान हार्दिक पांडिया आज के मैच में कोई कमी नहीं चोड़ना चाहते हैं इसलिए वे प्लेइंग 11 में कुछ बदलाव कर सकते हैं जानकारी के अनुसार हार्दिक पांडिया ओपनिक जोरी में बदलाव कर सकते हैं जिसमें सान किशन के साथ सुमन गिल की जगा प्रित्वी शौ को मौका मिल सकता है तीसरे नमबर पर राहुल त्रिपार्ठी को मौक को खेलते वे लिदेख जा सकता है इसके साथ है इस पिनर्स में और शिवममावी को प्लेइंग 11 में जगह मिल सकती है जानी आज बहें बिहार में आ थीर उप्रकार प्रतिल लुपै किदा नोग यहीं कीमत सब्सक्राइब कोलिएन अन्युने 6 Oxford सारे चारे भागल पूरो जहादी लाही झालता पडागल ब्रहा किया है इसके और पेट्रॉली कीमत एक सो आरूद संदरी और डीजिल कीमत इक सो आरूद 10OOOO realize यौने यूप подход सब्सक्राइब कला जिए उन्हों ठीक devastation और पेंड थे नाम है कर अनवर्त करीम खान मुटूरंगी ला नुन्नों गोलुकुमार अब बढ़ते हैं अच के सवाल की और आज का सवाल है आपके नुसार भारत और न्यूजलाइंग के बीच खेले जा रहे है टीटी सिरीज के दूसरे मैच में किसके जीत होगी आप अपना जवाब हमें मारे क कामन सक्षन में लेख कर जरूर बताएं आज के दिता ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बीहारी न्यूस और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहें जान को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बूक से देख रहें तो पीस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद